यदि आप चाहते हैं कि किसी भी स्त्री को पल भर में अपने प्यार में दीवानी बना दे, उस स्त्री के दिल में अपने लिए मोहब्बत पैदा कर दे ताकि वह स्त्री दीवानी होकर खुद ब खुद आपसे बात करे, आपके पास खुद फ़ोन करे और आपके बगैर नहीं रह पाए, तो लहसुन का सिर्फ दो कली लीजिएगा और एक काला धागा लीजिएगा और इस वशीकरण टोटका को घर बैठे कर दीजिएगा। फिर चमत्कार देखिएगा, जिस भी स्त्री के नाम से इस वशीकरण टोटका को कीजिएगा वह स्त्री सिर्फ एक घंटे के भीतर भीतर आपसे बात करना शुरू कर देगी, आपके प्यार में पागल दीवानी हो जाएगी। मेरे प्यार पर भक्तों, बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो कि प्यार को पाने के लिए प्यार के पीछे भागते हैं, समय बर्बाद करते हैं, फिर भी जब उनका प्यार उनको नहीं मिलता है तो वो वशीकरण टोटका करते हैं। मेरे प्यार पर भक्तों, आप प्यार के पीछे यदि भागते हैं, प्यार को पाने की कोशिश करते हैं, लेकिन फिर भी आपका प्यार आपसे बात नहीं करता है, वह स्त्री आपसे बात नहीं करती है, तो सिर्फ दो से चार मिनट का समय यहाँ पे दे करके इस वशीकरण टोटका को कर लीजिए और अपना लक आजमाइए। फिर चमत्कार देखिएगा कि जिस भी स्त्री के नाम से इस वशीकरण टोटका को कीजिएगा वह स्त्री हमेशा हमेशा के लिए आपके प्यार में दीवानी हो जाएगी और आपको पाने के लिए मन्नतें मांगेगी, हमेशा आपके साथ रहेगी। मेरे प्यार पर भक्तों, बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो कि लड़की को पटाने के लिए, लड़की को वश में करने के लिए, शादीशुदा महिला को वश में करने के लिए बहुत कुछ करते हैं, लेकिन मैं आप सभी को आज एक हकीकत बताना चाहता हूँ, वशीकरण का हकीकत। वशीकरण बहुत सारे लोग करते हैं, लेकिन वशीकरण करने से पहले वशीकरण के इस विधि का यदि आप प्रयोग कर देते हैं तो मेरा वादा है आपसे कि कोई भी स्त्री हो पल भर में आपसे प्यार करना शुरू कर देगी। आपको प्यार में कभी भी माना नहीं करेगी, हमेशा आपके साथ रहेगी और आपके प्यार में दीवानी होकर आपके आगे पीछे घूमती रहेगी वही स्त्री। मेरे प्यार पर भक्तों, कैसे करना है इस वशीकरण टोटका को, इसका सही विधि क्या है, आइए बताते हैं। उसके पहले यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा ताकि हम जितने उड़ाएंगे सबसे पहले आप ही के पास में जाएगा। मेरे प्यार पर भक्तों, आपको करना क्या है ध्यान से देखिएगा। लहसुन का दो कली आपको लेना है और एक काला धागा लेना है। उसके बाद में एक छोटा सा सुई लेना है। इसके अलावा कोई भी सामग्री लेने की ज़रूरत नहीं है। देखते रहिए कैसे इस वशीकरण टोटका से किसी को अपने वश में किया जाता है, अपने प्यार में पागल बनाया जाता है। आइए बताते हैं। सबसे पहले आपको करना क्या होगा, ध्यान से देखिएगा। एक छोटा सा बर्तन में लहसुन के दो कली को आपको निकाल लेना है। छोटा सा कली जो होता है, दो लहसुन का आपको बारह वाला यहाँ देखना है, आपको बारह वाला जो कली होता है इसको लेना है और इसी में से एक इसमें से निकालना है, एक इसमें से निकालना है। ये नहीं कि एक ही कली में से आपको दोनों निकालना है, नहीं, एक इसमें से निकालना है और एक दूसरे वाला में से निकालना है। और दोनों को निकाल करके अब करना क्या है इसके साथ में, ताकि कोई भी स्त्री हो आपसे प्यार करना शुरू कर दे, आपके प्यार में दीवानी होकर आपके आगे पीछे घूमना शुरू कर दे। ध्यान से देखिएगा। सबसे पहले जैसे ही दो कली को आप निकालिएगा, लहसुन के कली को, आप क्या कीजिएगा, थोड़ी सी मात्रा में काला धागा लेकर के आप, थोड़ी सी मात्रा में, ज़्यादा नहीं, थोड़ी सी मात्रा में काला धागा लेकर के आप क्या कीजिएगा, इस लहसुन के दाने के ऊपर में आपको क्या करना है, इस प्रकार से लपेटना है। ध्यान से देखिएगा, यही मेन पॉइंट है। मैं आप सभी को विधि भी बताऊंगा, जिस विधि के करते ही कोई भी स्त्री होगी आपसे प्यार करना शुरू कर देगी। vashikaran करने में यदि आपका कोई गलती भी हो जाता है कोई बात नहीं है, लेकिन यदि आप इस विधि द्वारा कीजिएगा तो वह स्त्री हंड्रेड, हंड्रेड परसेंट वो आपके वश में हो जाएगी, आपसे प्यार करना शुरू कर देगी, आपके बगैर नहीं रह पाएगी। आपको क्या करना है, थोड़ी सी मात्रा में काला धागा लेकर के इस दोनों लहसुन के दाने के ऊपर लपेट देना है। उसके बाद में आपको करना क्या है, ध्यान से देखिएगा, एक छोटा सा सुई लेना है। सुई लेने के बाद में आपको क्या करना है, ध्यान से देखिएगा, सबसे पहले एक लहसुन के दाने के ऊपर में आपको इस प्रकार से गांथना है। गांथते समय आपको क्या करना है, उस स्त्री का नाम बोलना है सबसे पहले, जिसको अपने प्यार में दीवानी बनाना चाहते हैं, जिसके दिल में अपने लिए मोहब्बत पैदा करना चाहते हैं, जिस स्त्री को अपने प्यार में तड़पाना चाहते हैं, उस स्त्री का नाम सबसे पहले बोलना है और इस पे फूंक लगाना है। और उसका ध्यान करते करते आपको क्या करना है, इस दोनों लहसुन के कली में, लहसुन के दाने में आपको क्या करना है, इस सुई को गांथ देना है, जैसे कि हम गांथ रहे हैं। जैसे ही पूरा गांथ दीजिएगा, आप क्या कीजिएगा, एक छोटा सा बर्तन लीजिएगा, जैसे कि हम लिए हुए हैं, ठीक है ना। और इस बर्तन में आपको क्या करना है, इस लहसुन के कली को, दाने को रख देना है, सुई लगा करके, सुई गांथ करके, ठीक है ना। ध्यान देना है, जो बर्तन है छोटा सा ही होना चाहिए, बड़ा सा बर्तन नहीं लेना है, ठीक है ना। और इस बर्तन के बीचों बीच में इसको रख करके आपको क्या करना है, इसी प्रकार से अपने सर से सात बार उल्टा घुमा करके अपने तकिए के नीचे रखें। आप जहाँ पे सोते हैं अपने तकिए के नीचे रखें, या आप जिस कमरे में सोते हैं उस कमरे में किसी भी एक कोन पे इसको रख दें, ठीक है ना। मात्र इसको तीन दिन तक अपने कमरे में रखना है, सोने वाले कमरे में। इसके बारे में किसी को जानकारी नहीं देना है, किसी को बताना नहीं है। चमत्कार देखिएगा, जिस भी स्त्री के लिए आपने ये टोटका किया है वह स्त्री खुद ब खुद आपसे बात करने की कोशिश करेगी, आपके करीब आएगी, आपसे प्यार करेगी, आपके प्यार में तड़पेगी। तीन दिन जैसे ही हो जाएगा, आप क्या कीजिएगा, इस सुई को और लहसुन के दाने को लेकर के आप क्या कीजिएगा, किसी भी कुएं में ले जा करके डाल दीजिएगा। डालते समय उस स्त्री का तीन बार नाम और अपना तीन बार नाम बोलिएगा, और ये भी ध्यान दीजिएगा कि कोई देखे नहीं, कोई टोके नहीं। वो कौन सा विधि है जिसको करते ही कोई भी स्त्री होगी आपसे प्यार करना शुरू कर देगी, आइए बताते हैं।
उसके पहले मैं आपसे एक विनती करूंगा कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और बेल घंटी को जरूर दबाइएगा। देखिएगा, यदि आप इस विधि को वशीकरण को करने से पहले आप स्नान कर लेते हैं और इस वशीकरण टोटका को पूर्व दिशा की ओर घूम करके करते हैं, साथ ही साथ एक कपूर को अपने पॉकेट में या अपने पर्स में रखें। उसी समय जब वशीकरण करने जा रहे हैं एक कपूर आपको रखना है। उसके बाद में रुई में थोड़ी सी मात्रा में आपको क्या करना है, इत्र लगाना है और उस इत्र वाले रुई को अपने दाहिने कान में लगा लेना है और इस वशीकरण टोटका को करना है। फिर चमत्कार देखिएगा, कोई भी वशीकरण करे वह वशीकरण होगा ही होगा और जिस भी स्त्री के लिए कर रहे हैं वह स्त्री आपके प्यार में दीवानी होगी तो होगी, आपके बगैर नहीं रह पाएगी, बस आपको करने की देरी है। यह वशीकरण टोटका एक दिन में ही चमत्कार दिखा देता है। किसी किसी का प्यार तो पाँच से छः घंटे के भीतर में ही मिल जाता है, किसी किसी का एक दिन, दो दिन, तीन दिन लगता है और ज़्यादा से ज़्यादा इसका समय होता है तो सात दिन का समय होता है। सात दिन के भीतर में आपका प्यार खुद ब खुद आपके पास आएगा, आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा ताकि हम जितने उड़ाएंगे सबसे पहले आप ही के पास में जाएगा।